हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल इलेक्ट्रिकल स्टडी में। जैसे कि दोस्तों हमारी सीरीज चल रही थी इलेक्ट्रिकल क्लास से रिलेटेड, वन क्लास दोस्तों हमने अपडेट भी कर दिया। आज सेकंड क्लास के अंदर दोस्तों हम बहुत से 40 प्लस क्वेश्चन जो बार बार किसी भी टेक्निकल एग्जाम के अंदर रिपीटेड होते देखे गए हैं, यानी बहुत सारे क्वेश्चन जो बार बार पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट किए जाते हैं, वही क्वेश्चन दोस्तों इस वीडियो में हम जो है आज डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को दोस्तों लाइक अभी से जरूर कर दें और चैनल पर आप नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा WhatsApp नंबर दिया हुआ है, वहां से आप ग्रुप में भी जुड़ सकते हो और दोस्तों हमारी जो पीडीएफ है, जो बुक्स है, वो भी परचेज कर सकते हो। तो दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं आज के इस क्लास से। तो आज का दोस्तों सबसे पहला और शानदार क्वेश्चन है हमारा, जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं वो चुंबक के भीतर चलती है। यहाँ क्वेश्चन दोस्तों नोट करने वाली बात ये पूछी गई है कि चुंबक के भीतर किसकी तरफ चलती है। हम नॉर्थ से साउथ करके आ जाते हैं, जो हमारा अक्सर उत्तर गलत हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि चुंबक के भीतर पूछा गया है कि किस टाइप से चलती है। तो राइट ऑप्शन की दोस्तों यहाँ पे बात की जाए तो हमारा ये हो जाएगा सी, दक्षिण से उत्तर की तरफ जो है मैग्नेटिक लाइन जो फोर्स जो है वो अंदर की तरफ चलती है, अंदर ऐसे चलती है, ठीक है। ये मैग्नेटिक लाइन जो फोर्स है ये अंदर चल रही है। बाहर दोस्तों कैसे चलती है, ऐसे चलती है, ठीक है। बाहर ऐसे चलती है, अंदर ऐसे चलती है। तो बाहर का पूछा जाए तो उत्तर से दक्षिण की तरफ, अंदर का पूछा जाए तो दक्षिण से उत्तर की तरफ। जैसे कि ये दोस्तों डायग्राम आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इसमें भी कई लेवल के क्वेश्चन बन जाते हैं यहाँ से हमारे। जो देखिए बाहर जो लाइन जो फोर्स चल रही है वो चल रही है दोस्तों नॉर्थ से साउथ की तरफ। नॉर्थ से किसकी तरफ चल रही है, साउथ की तरफ चल रही है। अंदर जो चल रही है दोस्तों वो चल रही है साउथ से नॉर्थ की तरफ। ये दोनों के दोनों क्वेश्चन दोस्तों ध्यान रखने वाले हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, उलझाने के लिए एग्जामिनर जो है ये क्वेश्चन डालते हैं। और जो ये बाकी का जो एरिया है ना दोस्तों, ये हमारा है लीकेज फ्लक्स, इसको बोलते हैं लीकेज फ्लक्स। जो अपने निश्चित मार्ग पर ना जाकर किसी और मार्ग पर जाए उसको कहते हैं हमारी लीकेज फ्लक्स। जो बल रेखाएं, जो मैग्नेटिक लाइन जो फोर्स अपने निश्चित मार्ग पर ना जाके किसी और मार्ग पर चले जाए। देख देखिए दोस्तों यहाँ पे आके ये बंद हो गई, यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, ठीक है। और बाकी रेखाएं हमारी काम आ रही है, ठीक है। जो काम नहीं आ रही वो लीकेज फ्लक्स है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक मैग्नेटिक क्षेत्र की डेफिनेशन पूछी जाती है कि चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा क्या है। तो चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा की हम बात करें तो किसी भी चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें चुंबकीय प्रभाव अनुभव किया जाता है, ये चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें मैग्नेटिक लाइन जो फोर्स या चुंबक का प्रभाव जो है अनुभव किया जाता है उसे चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है। इसमें दोस्तों जैसे कोई लोहे का टुकड़ा हम इसके नजदीक लेके आएंगे, ठीक है, तो इसकी अपनी तरफ क्या कर लेगा, या आकर्षित कर लेगा, ठीक है। या अपने जैसी कोई भी या मैग्नेटिक जैसी कोई भी वस्तु इसके नज़दीक लेके आएंगे तो वो इसको क्या कर लेगा दोस्तों, ये अपनी तरफ आकर्षित कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ से एक शानदार क्वेश्चन बनता है। और ये जो दोस्तों चुंबकीय रेखाएं जो होती है ना, ये अपने एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये जैसे इसको नहीं काटती, ठीक है, ये एक दूसरी लाइन को कभी भी नहीं काटती, अपने निश्चित मार्ग पर जाके, ठीक है, ये नॉर्थ से साउथ की तरफ चली जाती है और अंदर चली जाती है साउथ से नॉर्थ की तरफ। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और वेरी शानदार क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र जहां प्रबल होती है वहां बल रेखाएं आसपास होती है। जैसे यहाँ पे अगर जो ज़्यादा अगर रेखाएँ हैं तो ये बिल्कुल नज़दीक नज़दीक होती है। जैसे जैसे इनकी दूरी बढ़ती जाती है ना, वैसे दोस्तों ये दूर दूर तक होती जाती है, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन पूछा जाता है कि ए, एक समान चुंबकीय क्षेत्र बल रेखाएँ परस्पर समांतर एक दूसरे के बराबर दूरियों पर होती है, ठीक है। एक समांतर रेखाएँ जो दूरी, इन रेखाओं की दूरियाँ होती है वो एक दूसरे के बिल्कुल बराबर होती है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन तीन चार लेवल के पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये तीन से चार लेवल के क्वेश्चन दोस्तों हमारे बनते थे। हो सकता है इसमें मैग्नेटिक लाइन जो फोर्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए तो आप गलत नहीं कर, करोगे। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग जुड़ी होती है। यानी दोस्तों बात की गई है डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर की। ट्रांस, ट्रांसफार्मर दोस्तों कई प्रकार के होते हैं, कई आधार पे होते हैं, जैसे फेज के आधार पे होते हैं, ठीक है, कोर के आधार पे होते हैं। इस प्रकार कई प्रकार के ट्रांसफार्मर होते हैं जो हम एक स्पेशली वीडियो लेके आएंगे, उसमें टोटल ट्रांसफार्मर का चैप्टर समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन दोस्तों हल्का सा पूछा गया है कि ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग जुड़ी होती है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर की हम बात करें तो सेकेंडरी वाइंडिंग स्टार के अंदर जुड़ी होती है, ठीक है दोस्तों। स्टार कैसे कनेक्शन होता है, ऐसे कनेक्शन होता है, ठीक है। इस प्रकार न्यूट्रल पॉइंट प्राप्त करने के लिए, क्योंकि दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से ही सर्विस लाइन आगे जाती है, ठीक है। सर्विस लाइन ले जाने के लिए ही हमें डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर की जरूरत पड़ती है, जिससे हम स्टार पॉइंट कनेक्शन करके न्यूट्रल पॉइंट ले लेते हैं। क्योंकि दोस्तों जब घरों में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं सप्लाई तो हमें किसकी जरूरत पड़ती है, न्यूट्रल की। जैसे ये हमारा आर वाई बी हो जाता है, न्यूट्रल सबका कॉमन रहेगा दोस्तों। अगर देखो दोस्तों इन सभी फेज के अंदर अगर लोड इक्वल है ना, तो इस पॉइंट पर लोड क्या होगा, बिल्कुल जीरो होगा। अगर इस पॉइंट को आप टच भी कर लोगे तो कोई भी झटका नहीं लगने वाला। जब लोड क्या हो, सभी फेजों पर क्या हो, बैलेंस लोड हो, बिल्कुल संतुलित लोड हो, ठीक है। तो जैसे कि जब मोटर को आप स्टार में चलाते हो ना, तो मोटर का इस जो न्यूट्रल वाला पॉइंट होता है, इसको आप हाथ से टच भी कर लोगे तो झटका नहीं लगेगा। किस कंडीशन के अंदर, जब सभी फेजों के अंदर दोस्तों करंट क्या हो, इक्वल हो। जैसे इसमें छः एम्पेयर का हो, इसमें भी छः का हो, इसमें भी छः का हो, ठीक है। तो इस प्रकार इस न्यूट्रल पॉइंट पर, ठीक है, आने वाले और जाने वाले करंट का जो बीजगणितीय योग हो जाता है वो दोस्तों आपने किरचॉफ लॉ पढ़ा होगा, जीरो हो जाता है, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग जो जुड़ी होती है वो दोस्तों हमारी स्टार में जुड़ी होती है। शानदार क्वेश्चन दोस्तों हमारा ट्रांसफार्मर से जुड़ा पूछा भी जाता है। जैसे कि दोस्तों ये आपको ट्रांसफार्मर दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये दोस्तों कनाडा वगैरह कई विदेशों के अंदर इस प्रकार के ट्रांसफार्मर लगाए जाते हैं, ठीक है। ये जैसे ट्रांसफार्मर की कंडीशन दिखाई गई है, ठीक है। कंजर्वेटर ड्रम है, बुशिंग है, ठीक है, ये बुश लगे हुए हैं, ये हमारी कूलिंग पाइप लगी हुई है, ठीक है। तो ये सब प्रकार का ट्रांसफार्मर के पार्ट के अंदर हम इसको डिटेल से जो है डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार के भी ट्रांसफार्मर आते हैं, इस प्रकार के ट्रांसफार्मर भी आते हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी दोस्तों हल्का सा क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार ये पूछा गया है। सिंगल फेज प्रणाली में अर्थ तार का रंग क्या होता है? क्योंकि दोस्तों वायर की कलर कोडिंग होती है। सबसे पहले यही हल्का सा क्वेश्चन हमें पता होना चाहिए कि वायर की कलर कोडिंग क्यों की जाती है। क्योंकि दोस्तों इलेक्ट्रिकल वायरिंग के अंदर तार जो है पाइपों के अंदर से ले जाया जाता है, ठीक है, केसिंग कैपिंग के अंदर से ले जाया जाता है। तो अलग अगर हम सेम कलर के तार अगर डाल देंगे तो पहचानने में बड़ी दिक्कत होगी, ठीक है, कि फेज कौन सा है, न्यूट्रल कौन सा है। इसलिए दोस्तों तारों की अलग अलग कलर कोडिंग की जाती है ताकि वायर के जो जो कलर को देखकर आसानी से जो उसको उसको पहचाना जा सके। यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है, सिंगल फ़ेज़ प्रणाली में अर्थ तार का रंग क्या होता है? अर्थ तार का रंग दोस्तों हरा होता है, ठीक है। हर तार के लिए हरे रंग का यूज़ करते हैं। न्यूट्रल की दोस्तों बात की जाए तो न्यूट्रल के लिए कौन सा तार यूज़ करते हैं हम? ब्लैक तार यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये भी शानदार क्वेश्चन बनता है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। फ़ेज़ के लिए दोस्तों हम बात की जाए तो लाल तार का अक्सर हमारी सिंगल फ़ेज़ प्रणाली के अंदर यूज़ किया जाता है, ठीक है। रेड जो तार है, बाकी दोस्तों ये नीला है, ठीक है, आर वाई ब्लू जो हमारा फ़ेज़ क्रम होता है, ठीक है, रेड एंड ब्लू, ये थ्री फ़ेज़ के अंदर हमारा कलर कोडिंग चलता है। तो शानदार क्वेश्चन दोस्तों, सिंगल फ़ेज़ प्रणाली में अर्थ तार से जुड़ा हुआ बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा, जा चुका है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अल्टरनेटर निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है। तीन टाइप, चार टाइप के लगभग आंसर इसमें दोस्तों दिए जाते हैं, ठीक है, जो सभी के सभी सही भी माने जाते हैं क्योंकि गलत भी नहीं कह सकते, ठीक है। अल्टरनेटर निम्न में से किस सिद्धांत पर काम करता है, तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा, इंडक्शन। फराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का सिद्धांत दिया जाए वो भी हमारा सही रहेगा, अगर नॉर्मली इंडक्शन दे दिया जाए तो वो भी हमारा सही रहेगा। तीन चार टाइप के क्वेश्चन दोस्तों पूछे जाते हैं। अल्टरनेटर के बारे में दोस्तों थोड़ी सी जानकारी हम और ले लेते हैं, ठीक है, ताकि हमारा अगर एग्जाम में क्वेश्चन किसी भी लेवल का पूछा भी जाए तो वो हमारा गलत ना हो, ठीक है। सबसे पहले ही तो यहाँ अल्टरनेटर के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि अल्टरनेटर होता क्या है, ठीक है। अल्टरनेटर क्या है? यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में जो बदलता है, परिवर्तित करता है। यानी दोस्तों कोई भी मैकेनिकल पावर लेकर हमें क्या दे, इलेक्ट्रिकल पावर दे, कोई भी मैकेनिकल पावर दे के लेके हमें इलेक्ट्रिकल पावर दे, उसको हम दोस्तों कहते हैं अल्टरनेटर। प्रत्यावर्तक भी दोस्तों इसको कहा जाता है, आपको पता होगा। एसी जनरेटर भी दोस्तों इसको कहा जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ इस, इस टाइप के क्वेश्चन में तीन से चार क्वेश्चन आंसर हमारे बन जाते हैं, ठीक है। यह एसी जनरेटर होता है, इसके द्वारा प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न की जाती है। अल्टरनेटर से उच्च वोल्टता से वोल्टेज ग्यारह केवी से तैंतीस केवी तक की प्रत्यावर्ती विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। उत्पादन कितने तक क्या किया जा सकता है? ग्यारह केवी से तैंतीस केवी तक। जहां हमारी दोस्तों पैदा की जाती है ना सप्लाई, वहां पे ग्यारह केवी सप्लाई पैदा हमारी की जाती है ज्यादातर, ठीक है। कई केस में तैंतीस केवी भी दिखाते हैं, लेकिन जहां पे जनरेशन किया जाता है वहां तैंतीस केवी, तैंतीस जो केवी की जो वोल्टेज जो है वो जनरेट की जाती है। उसके बाद दोस्तों हम देखें थोड़ा सा कि अल्टरनेटर का सिद्धांत क्या है। तो अल्टरनेटर का इसमें दोस्तों आप सिद्धांत देखोगे ना तो ये लिखा मिलेगा, ठीक है, फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। अब अल्टरनेटर के मुख्य भाग क्या होते हैं? स्टेटर होता है, रोटर होता है, एक्साइटर होता है। ये मुख्य भाग इसके हमारे होते हैं, इसको मुख्य भाग कहेंगे हम। सारे भाग तो भाग तो बहुत सारे आ जाते हैं इसके, ठीक है, पुली हो जाती है, शाफ्ट हो जाती है और बहुत सारे पार्ट हो जाते हैं, बॉडी हो जाती है, ठीक है, इसके अलावा आई बोल्ट हो जाता है और बहुत सारे छोटे मोटे भाग हो जाते हैं। लेकिन मेनली जो इसके पार्ट होते हैं वो तीन ही भाग होते हैं। एक तो स्टेटर होता है, स्टेटर मतलब स्थिर रहने वाला, रोटर मतलब घूमने वाला, एक्साइटर मतलब उनको घुमाने वाला, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट जो है हमारा अल्टरनेटर के प्रकार। तो अल्टरनेटर दोस्तों देखिए बहुत टाइप के अल्टरनेटर दिए हुए हैं। जैसे ये सबसे पहले है जल टरबाइन जो है अल्टरनेटर, ठीक है। इसके बारे में दोस्तों हम नहीं पढ़ेंगे, सिंपल इनका नाम देखेंगे। नेक्स्ट जो है हमारा वो है वाष्प टरबाइन अल्टरनेटर, उसके बाद डीजल इंजन अल्टरनेटर, ठीक है। ये अल्टरनेटर के दोस्तों हमारे टाइप हो जाते हैं। फेज के आधार पर दोस्तों बात की जाए अल्टरनेटर की तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो सिंगल फेज होता है और एक थ्री फेज होता है। फेज के आधार पर बात की जाए तो फेज तो दो ही होते हैं ना, एक तो सिंगल फेज सप्लाई होती है, एक थ्री फेज सप्लाई होती है, ठीक है। तो ये हमारा वो क्वेश्चन वहाँ हो जाता है। पार्ट के आधार पर अगर क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों तो दो तो फिर भी दो प्रकार के हो जाते हैं, एक रोटेटिंग फील्ड, एक दोस्तों रोटेटिंग हमारा आर्मेचर। ये दो प्रकार के अल्टरनेटर। रोटेटिंग के बारे में पूछा जाए कि रोटेटिंग के आधार पर अल्टरनेटर कितने प्रकार के होते हैं, तो एक रोटेटिंग फील्ड होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है, इस फील्ड को घुमाया जाता है, ठीक है। रोटर क्या रहता है, स्थिर रहता है। ये हमारा जो रोटर होता है ना अंदर वाला, ये स्थिर रहता है, इस जो फील्ड को क्या किया जाता है, घुमाया जाता है। रोटेटिंग आर्मेचर, अब इस आर्मेचर को घुमाया जाएगा, इस फील्ड को क्या रखा जाएगा, इसको स्थिर रखा जाएगा। तो ये घूमने के आधार पर अल्टरनेटर दो प्रकार के हमारे होते हैं। नेक्स्ट जो है दोस्तों अल्टरनेटर की कार्य प्रणाली सिंपल है, इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। जब रोटर को स्टेटर के बीच घुमाया जाता है तो रोटर से उत्पन्न होने वाली चुंबकीय बल रेखाएँ स्टेटर के चालक को छेदन करती है, उनको काटती है, सिंपल सी बात है, जिससे फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार स्टेटर वाइंडिंग में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यानी स्टेटर वाइंडिंग के क्या क्या पैदा हो जाता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ईएमएफ जिसको बोला जाता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को किसमें मापा जाता है, तो वोल्ट के अंदर मापा जाता है, ठीक है। अब हल्का सा देख लेते हैं दोस्तों अल्टरनेटर का प्रयोग क्या किया जाता है, तो अल्टरनेटर का प्रयोग किया जाता है प्रत्यावर्ती विद्युत ऊर्जा उत्पादन के लिए, यानी अल्टरनेटिंग एसी करंट के उत्पादन के लिए अल्टरनेटर का यूज किया जाता है। मुझे नहीं लगता इसमें कोई अल्टरनेटर से संबंधित छोटे मोटे क्वेश्चन आपको अगर पूछा जाए तो आप गलत करोगे। बढ़ लेते हैं दोस्तों आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से टारक का मात्रक क्या है। बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। निम्न में से टारक का मात्रक यहाँ से पूछा गया है और ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा बार एग्जाम में रिपीट किया गया है, सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछा भी गया है। तो इसके दोस्तों राइट ऑप्शन की यहाँ पे बात की जाए तो ऑप्शन रहेगा हमारा सी, न्यूटन मीटर के अंदर दोस्तों टारक को मापा जाता है, ठीक है। अपने किसी अक्ष पर किसी भी बाहरी फोर्स या बल के द्वारा जो घूमने का प्रयास करे, प्रयत्न करे, ठीक है, उसको हम टारक कह सकते हैं। टारक को समझने के लिए दोस्तों आप इस डायग्राम को जो है अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। इसमें अच्छे से टारक के बारे में बताया गया है, ठीक है। जैसे कि ये एक अक्ष है, इस अक्ष के चारों तरफ क्या क्या है, किसी भी फोर्स बाहरी बल लगने के कारण ये चारों तरफ उसके घूम रहा है, तो इसको हम क्या कह देते हैं दोस्तों, टारक कह देते हैं। और टारक को मापा जाता है न्यूटन मीटर में। सबसे ज्यादा बार एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है। बढ़ लेते हैं दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पदार्थ जिन्हें चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबक तो नहीं बनता परंतु चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या बढ़ा देते हैं। बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन बनता है। वह पदार्थ जिन्हें चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबक तो नहीं बनता परंतु चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या बढ़ा देते हैं, ठीक है। राइट ऑप्शन की दोस्तों यहाँ पे बात की जाए तो पेरा पदार्थों की यहाँ पे बात की गई है, जो चुंबक तो नहीं बनता पर चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या बढ़ा देते हैं, ठीक है। पेरा, फेरा और डाया तीन प्रकार के दोस्तों ये चुंबकीय पदार्थ होते हैं। पेरा के अंदर दोस्तों मैग्नेटिक पावर बहुत ज़्यादा होती है, फिर दोस्तों हमारा फेरा होता है, फेरा के अंदर दो, दोस्तों थोड़ी उससे कम होती है, ठीक है। फिर जो डाया होता है फिर दोस्तों उससे इस, उसकी भी पावर कम होती है, ये धीरे धीरे क्या होती है, कम होती जाती है। तो ये तीन प्रकार के पदार्थ होते हैं जो अक्सर जो एग्जाम के अंदर जो है पूछे जाते हैं। जैसे कोबाल्ट किस टाइप का पदार्थ है, स्टील किस टाइप का पदार्थ है, ऐसे कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ में, यानी दोस्तों प्योर रेजिस्टिव सर्किट है, ठीक है। यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि प्योर रेजिस्टिव सर्किट है में शक्ति गुणांक क्या होता है। शक्ति गुणांक का मान दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है। जब दोस्तों बात रेजिस्टिव, प्योर रेजिस्टिव सर्किट की बात की, की जाती है ना, तो वहां पर जो पावर फैक्टर जो होता है वो दोस्तों यूनिटी होता है, ठीक है, यानी दोस्तों एक होता है, ठीक है। अगर बात की जाए मिक्स्ड लोड की, रेजिस्टिव लोड भी है। रेजिस्टिव कौन सा होता है दोस्तों, जो हमारा रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। जैसे ये कलर कोड रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस वाला कौन सा लोड हो जाता है, रेजिस्टिव, ठीक है। कैपेसिटिव लोड कौन सा होता है, जिसमें दोस्तों कैपेसिटर लगा हो वो कौन सा हो जाता है लोड, कैपेसिटिव लगा होता है, ठीक है। अगर लोड इंडक्टिव कहा जाए तो ये हमारा कौन सा लोड हो जाता है, इंडक्टिव लोड हो जाता है। तीन प्रकार के दोस्तों लोड हमारे ये होते हैं, इंडक्टिव, कैपेसिटिव और दोस्तों रेजिस्टिव, और तीसरे को इस पूरे को बोला जाता है मिक्स्ड लोड। अब दोस्तों इस प्रकार के सर्किट के अंदर पावर फैक्टर लीडिंग भी हो जाता, हो सकता है और पावर फैक्टर लेगिंग भी हो सकता है, ठीक है। अगर कैपेसिटर दोस्तों नहीं लगा हुआ और हमारा ये इंडक्टर भी अगर नहीं लगा हुआ है, दो चीज़ अगर नहीं लगी हुई है, तो हमारा जो पावर फैक्टर होगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा लीडिंग, ठीक है, sorry lagging, lagging power factor इसको हम बोलेंगे। लेगिंग का मतलब है करंट का दोस्तों पीछे रह जाना, ठीक है। यहाँ से भी कई बार जो पॉलीफेज सिस्टम होता है हमारा, ठीक है, उसमें से भी कई बार क्वेश्चन अच्छे लेवल के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर दोस्तों इसकी डिटेल से डिस्कशन हम करेंगे। यहाँ सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है, एक शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ में शक्ति गुणक का मान क्या होता है, तो यूनिटी होता है। अगर रजिस्टिव पूछा जाए तो दोस्तों हमारा रजिस्टिव है, हमारा यूनिटी है। अगर दोस्तों कैपेसिटिव लोड है, पूरा प्योर कैपेसिटिव लोड है, तो इसमें दोस्तों हमारा जो पावर फैक्टर होगा वो लीडिंग होगा, ठीक है। लीडिंग का मतलब दोस्तों हमारा एक अच्छा इंप्रूव पावर फैक्टर जिसको माना जाता है। लेगिंग का मतलब दोस्तों लो से हमारे इंस्ट्रूमेंट चल रहे हैं, हमारे मशीन उपकरण जो भी चल रहे हैं वो एफिशिएंसी कम देंगे इस टाइप से, ठीक है। तो वो होगा हमारा दोस्तों प्योर इंडक्टिव लोड के अंदर। तीन प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से भी एग्जाम में उठाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लेफ वाइंडिंग में ए का मान क्या होता है। ए का मान दोस्तों यहाँ पे रास्तों से रिलेटेड पूछा गया कि लेफ वाइंडिंग में करंट बहने का, यहाँ इस क्वेश्चन को हम पूरा करें तो करंट बहने के कितने रास्ते होते हैं लेफ वाइंडिंग के अंदर पूछा गया दोस्तों। लेफ वाइंडिंग को हम पैरेलल वाइंडिंग भी कह सकते हैं, ठीक है, क्या कह सकते हैं, पैरेलल वाइंडिंग में भी इसको कहा जा सकता है, क्योंकि दोस्तों इसमें करंट बहने के रास्ते जितने पोल होते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो हमारा डी रहेगा, पोल, ठीक है। पी को हम नोट करेंगे पोल से, ठीक है। जितने करंट बहने के रास्ते पोल होंगे उतने ही करंट बहने के रास्ते होंगे। अगर दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाए वेव वाइंडिंग का कि वेव वाइंडिंग में करंट बहने के, यानी ए दोस्तों पूछा जाए ए का मान क्या होगा, तो केवल क्या होगा, दो होगा। ये दो प्रकार के क्वेश्चन सबसे ज्यादा एग्जाम में, टेक्निकल एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन ये रिपीट किए गए हैं, ठीक है। वेव वाइंडिंग दोस्तों पूछा जाए तो सीरीज वाइंडिंग ले लेना, वहां से सोच लेना कि सीरीज वाइंडिंग की बात की जाए जा रही है और सीरीज वाइंडिंग में करंट बहने के रास्ते केवल दो होते हैं। पैरेलल वाइंडिंग यानी लेफ वाइंडिंग की दोस्तों बात की जाए तो हमारा पैरेलल वाइंडिंग की बात की जाए जा रही है, इसमें दोस्तों ए इक्वल टू होता है पी, यानी दोस्तों करंट बहने के रास्ते जो होते हैं वो पोलों के बराबर होते हैं। चलिए बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डीसी मोटर कितने प्रकार की होती है? एक हल्का सा क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है, डीसी मोटर कितने प्रकार की होती है? सभी को पता होगा कि डीसी मोटर जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। एक तो दोस्तों हमारी सीरीज मोटर होती है। सीरीज के अंदर जो है फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर के कैसे जुड़ी होती है दोस्तों, सीरीज में जुड़ी होती है, तो इसको हम बोल देते हैं हमारी सीरीज डीसी सीरीज मोटर, ठीक है। अगर दोस्तों ये वाइंडिंग हमारी किस में जुड़ी हो, पैरेलल में जुड़ी हो, इस प्रकार से जुड़ी हो अगर, इसको बोलते देते हैं दोस्तों शंट, ठीक है, डीसी शंट जनरेटर या दोस्तों डीसी शंट मोटर। अगर दोस्तों कंबाइंड में जुड़ी हो, ठीक है, कंबाइंड का क्या, क्या मतलब होता है, अब इसी को भी हम कंबाइंड बना सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे जो है एक और वाइंडिंग हम लगा देंगे, बाहरी वाइंडिंग एक हमारी सीरीज वाइंडिंग और लगा दे देंगे, तो ये हमारी हो जाती है कंपाउंड। तो डीसी मोटर तीन प्रकार की मुख्य तौर पर होती है, सीरीज, शंट और कंपाउंड। फिर कंपाउंड दोस्तों आगे लॉन्ग शंट और शॉर्ट शंट दो प्रकार की हो जाती है, अंडर ऑफिशियल और जो कम्युलेटिव कंपाउंड वो भी दोस्तों अलग प्रकार से हो जाती है। तो अलग अलग प्रकार की मोटरें होती है, अलग अलग यूज के लिए की जाती है। जैसे डीसी सीरीज मोटर की जहाँ यूज किया जाता है वहाँ स्टार्टिंग के अंदर ज़्यादा टॉर्क की ज़रूरत हो, ठीक है, ज़्यादा लोड की ज़रूरत हो, वहाँ पर दोस्तों ये सीरीज मोटर यूज की जाती है। बैटरी चार्जिंग या दोस्तों जहाँ स्थिर लोड की ज़रूरत हो, बैटरी चार्जिंग के लिए जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बैटरी चार्जिंग के लिए कौन से जनरेटर का यूज किया जाता है, तो डीसी शंट जनरेटर का बैटरी चार्जिंग में यूज किया जाता है, जहाँ पर स्थिर लोड की आवश्यकता हो, ठीक है। स्थिर मैकेनिकल लोड लेना है तो वहाँ भी दोस्तों हम डीसी शंट मोटर का ही उपयोग करेंगे। मुझे नहीं लगता कि इसके थोड़े मोटे यूज भी अगर पूछा जाए, जैसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन क्या पूछा जाता है पता है कि लिफ्टों और क्रेनों में कौन सी मोटर का प्रयोग, कौन से जनरेटर का प्रयोग किया जाता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो डीसी सीरीज की वहां पे बात की जाती है, ठीक है, क्योंकि डीसी सीरीज मोटर या डीसी सीरीज जनरेटर का जो स्टार्टिंग टार्क की हम बात करें तो वो बहुत हाई लेवल का होता है। तो डीसी लिफ्टों और क्रेनों के अंदर डीसी सीरीज मोटर का इस्तेमाल जो है वहाँ पर किया जाता है। जहाँ स्थिर लोड होता है वहाँ पे हमारी शंट, और जहाँ स्टार्टिंग में ज़्यादा लोड की जरूरत होती है वहाँ पे हमारी सीरीज मोटर का यूज किया जाता है। मेनली मोटरें जो है वो तीन प्रकार की हमारी होती है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस मोटर का स्टार्टिंग टार्क अधिक होता है? स्टार्टिंग टार्क की दोस्तों बात की गई है, किस प्रकार की मोटर का स्टार्टिंग टार्क अधिक होता है। यहाँ पे चार ऑप्शन दोस्तों दिए गए हैं, DC series motor, DC shunt motor और डीसी कंपाउंड मोटर और ये सभी। तो ये क्वेश्चन दोस्तों हम जस्ट अभी अभी करके आए हैं। जो डीसी सीरीज मोटर जो होती है उसका स्टार्टिंग टार्क बहुत अच्छा होता है, बहुत हाई होता है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। स्थिर लोड की बात की जाए, स्थिर टॉर्क की बात की जाए तो ये हमारा हो जाता है डीसी शंट। अगर मिक्स्ड लोड आपको जो है आपके पास है और उसमें जो मोटर चला रहे हैं तो वहाँ पे दोस्तों आप डीसी कंपाउंड मोटर का इस्तेमाल कर सकते हो। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डीसी सीरीज मोटर का उपयोग किया जाता है। तो ये क्वेश्चन फिर दोस्तों आ चुका है, अभी जस्ट हमने ये क्वेश्चन दोस्तों कवर किया गया है।
किया है कि डीसी सीरीज मोटर का उपयोग उपयोग कहाँ जाता है, तो लिफ्टों में, करेनों में, हमने अभी अभी पढ़ा था, लिफ्टों के अंदर, करेनों के अंदर, ठीक है, यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। तो जहाँ पर स्टार्टिंग टॉर्क की ज़्यादा ज़रूरत होती है वहाँ पर दोस्तों डीसी सीरीज मोटर का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट किया गया है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा डीसी शंट मोटर की फील्ड, फील्ड पूछी गई है, डीसी शंट मोटर की फील्ड पूछी गई है। अब शंट की बात कर रहे हैं तो शंट क्या होता है दोस्तों, पतला तार और ज़्यादा टर्न। फील्ड की बात की गई है तो पतला तार और ज़्यादा टर्न। यहाँ पे दोस्तों सीरीज लिखा जाए तो हमारा मोटा तार और कम टर्न, मोटा तार और कम टर्न, ये दो प्रकार की पहचान दोस्तों हमारी की जाती है। तो डीसी शंट मोटर की फील्ड का यहाँ पे पूछा गया है, तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, पतले तार और कम लपेटे। नहीं सॉरी, ए नहीं होगा, कम लपेटे नहीं होंगे, ज़्यादा होंगे, तो ये हमारा राइट ऑप्शन सी रहेगा, पतले तार और अधिक लपेटे। तो राइट ऑप्शन हमारा हो जाता है ऑप्शन सी। चलिए बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, डीसी मोटर के स्टार्टर कितने प्रकार के होते हैं, ये भी अच्छे लेवल का क्वेश्चन हमारा बनता है, ठीक है। यहाँ से भी बार बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। डीसी मोटर के स्टार्टर कितने प्रकार के होते हैं, तो ये तीन प्रकार के स्टार्टर दोस्तों इसमें इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। टू पॉइंट, थ्री पॉइंट और फोर पॉइंट। ये हमारा टू पॉइंट हो जाता है। टू पॉइंट जो स्टार्टर होता है ना दोस्तों, वो सिर्फ डीसी हमारी सीरीज जनरेटर या मोटर के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, टू पॉइंट जो स्टार्टर होता है। जो थ्री पॉइंट स्टार्टर होता है ना दोस्तों, वो शंट मोटर के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, शंट मोटर के अंदर, ठीक है। और जो हमारा फोर पॉइंट स्टार्टर होता है वो दोस्तों कम्युलेटिव कंपाउंड के अंदर यूज भी कर सकते हैं और डीसी शंट मोटर के अंदर भी यूज कर सकते हैं, दोनों के अंदर इसको यूज जो है किया जा सकता है। इसका स्पेशली टॉपिक लेके आएंगे तो जब दोस्तों इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे। एनवीसी का पूरा नाम क्या है, एनवीसी के पूरे नाम की दोस्तों बात की गई है, तो एनवीसी कहाँ लगा होता है, ठीक है, एनवीसी का क्या, काम क्या होता है, ठीक है। तो एनवीसी का पूरा नाम जो होता है नो लोड कॉइल, ठीक है, NVC no volt coil, sorry no volt coil. Right option जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी एनवीसी, ठीक है, नो वोल्ट कॉइल इसको हम कह सकते हैं। एक दोस्तों हमारी ओएलसी होती है, वो भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ओएलसी। ओएलसी का पूरा नाम होता है ओवरलोड कॉइल, ठीक है। ये दोस्तों यहाँ पे नीचे लगी होती है, स्टार्टर के अंदर क्या लगी होती है, नीचे की तरफ लगी होती है। इसको दोस्तों मोटे तार और कम टर्न से बनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों एक लीवर लगा होता है, ठीक है। जब भी मोटर ओवरलोड होती है तो ये इस लीवर को ऊपर उठा लेती है और यहाँ पे जो होते हैं ये शंट वाइंडिंग के अंदर मोटर के अंदर टर्मिनल जाते हैं, ठीक है। वो उनको दोस्तों शॉर्ट कर देती है, शॉर्ट करते ही हमारी जो मोटर जो होती है वो बंद हो जाती है। ये जो जाते हैं ये फील्ड वाइंडिंग में जाते हैं। जब ये ऊपर उठता है लीवर तो इन पॉइंटों को शॉर्ट कर देता है, ठीक है। और पॉइंट शॉर्ट होते ही दोस्तों हमारे शंट फील्ड वाइंडिंग का करंट भी जीरो हो जाता है और मोटर हमारी बंद हो जाती है, ठीक है। ये इसको भी जीरो कर दे, कर, कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक दोस्तों यहाँ पे जो लगी होती है उसको बोलते हैं एनवीसी, ये हमारी होती है नो वोल्ट कॉइल। ये पतला तार और ज़्यादा टर्न होती है। ये जो यहाँ पे हैंडल होता है ना उसको पकड़ने के लिए होती है, जो स्टार्टर का हैंडल होता है उसको पकड़ने के लिए जो है ये एनवीसी लगाई जाती है। ये लीवर को ऊपर उठाने के लिए ओएलसी लगाई जाती है। दो प्रकार के सिस्टम दोस्तों इसमें हमारे होते हैं।
दो बिंदु स्टार्टर के द्वारा नियंत्रित की जाती है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जो हमारी सीरीज मोटर है वो टू पॉइंट स्टार्टर के द्वारा जो है कंट्रोल की जाती है। शंट के द्वारा दोस्तों थ्री पॉइंट कह सकते हैं, फोर पॉइंट के द्वारा दोस्तों कंपाउंड भी कह सकते हैं, और फोर पॉइंट स्टार्टर से दोस्तों शंट मोटर भी चलाई जा सकती है। दो प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से भी हमारे कवर हो जाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों हमारा रहेगा, मोटर की शुरुआत में विरोधी विद्युत वाहक बल, यानी दोस्तों बेक ईएमएफ की यहाँ पे बात की गई है। बेक ईएमएफ की बात की गई है तो ईएमएफ हमारी ये हो जाती है ईएमएफ, ठीक है, ये हमारी बेक ईएमएफ की बात की गई है। तो बेक ईएमएफ की दोस्तों हम बात करें तो इसका जो होता है विद्युत वाहक बल का मान, ये दोस्तों शून्य होता है, यानी दोस्तों जीरो होता है, जीरो इसको हम कहेंगे। तो राइट ऑप्शन इसका हमारा हो जाता है सी। जब हमारी क्वेश्चन दोबारा पढ़ लेते हैं, मोटर की शुरुआत में जब मोटर शुरुआत हो रही है तो उस टाइम विद्युत वाहक बल होता है हमारा शून्य। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारा वो है slip split ring motor output. Slip ring की दोस्तों बात की गई है, स्प्लिट रिंग आउटपुट प्रदान करते हैं, ठीक है, तो स्प्लिट रिंग आउटपुट जो प्रदान करते हैं वो एसी प्रदान करते हैं, ठीक है, स्प्लिट रिंग। अगर यहाँ पूछा जाए क्वेश्चन दोस्तों कम्यूटेटर, ठीक है, कम्यूटेटर कौन सी सप्लाई बाहर प्रदान करता है तो वो डीसी करंट प्रदान करता है। स्प्लिट रिंग जो प्रदान करते हैं वो बाहर करते हैं एसी सप्लाई प्रदान, अंदर से एसी लेते हैं और बाहर एसी ही देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एक सामान्य विद्युत लैंप की विद्युत धारा किस प्रभाव पर कार्य करती है? बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। एक सामान्य विद्युत लैंप विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है? तो राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा सी रहेगा, ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य हमारा करती है। ये जैसे दोस्तों हमारा लैंप हम बना लेते हैं छोटा सा, ठीक है, तो ये हमारा लैंप हो जाता है, ठीक है। तो इसका, इसके बारे में पूछा गया है कि ये जो अंदर हमारा इसका विद्युत धारा के किस प्रभाव, इलेक्ट, इलेक्ट्रिकल करंट के किस इफेक्ट पर ये काम करती है, तो ये ऊष्मीय इफेक्ट पर जो है वो काम करती है। तो राइट ऑप्शन हमारा हो जाता है ऑप्शन हमारा सी। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे कुछ शानदार और बेहतरीन क्वेश्चन। वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया गया है, 250 में दोस्तों टोटल सिलेबस दिया जा रहा है, वो जल्दी से परचेज करके सारे के सारे क्वेश्चन जो है कवर कर लें। एमसीक्यू जैसे मैं क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ उसी टाइप के क्वेश्चन दोस्तों इसमें दिए गए हैं। मिलते हैं दोस्तों जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।